Welcome to next exam. आज है सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस और सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की PDF File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने ग्रीन फील्ड बंदरगाह स्थापित करने की घोषणा की है? तो अभी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने एक ग्रीन फील्ड बंदरगाह स्थापित करने की घोषणा की है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आंध्र प्रदेश के प्रकाशम जिले में एक हजार करोड़ की लागत से ये ग्रीन फील्ड बंदरगाह स्थापित किया जाएगा और फिर इस बंदरगाह का यूज व्यापार के लिए किया जाएगा। जैसे जो नेचुरल बंदरगाह होते हैं उनका यूज क्या किया जाता है, समुद्र में व्यापार के लिए किया जाता है, उसी तरह से इस बंदरगाह का भी यूज व्यापार के लिए किया जाएगा और आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने इसको स्थापित करने की घोषणा की है। अब घोषणा आंध्र प्रदेश ने की है, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अभी हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित कैपिटल अमरावती है। अच्छा, जब मैं ये बताता हूं तो बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाता है कि प्रस्तावित कैपिटल का क्या मतलब है। देखो, आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना बना था और कब बना था? दो जून दो हज़ार चौदह को। उसी टाइम ये एग्रीमेंट साइन हो गया था कि जो आंध्र प्रदेश की कैपिटल थी हैदराबाद, वो अब तेलंगाना में पड़ती है। तो दस साल तक आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों की कैपिटल हैदराबाद रहेगी, लेकिन दस साल के बाद आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती हो जाएगी और जो हैदराबाद है वो तेलंगाना की कैपिटल हो जाएगी। इसीलिए कहा जाता है कि अभी कैपिटल हैदराबाद है लेकिन प्रस्तावित कैपिटल अमरावती है। तो दस साल के बाद, दो हज़ार चौदह से दस साल के बाद यानी कि दो हज़ार चौबीस में ऑटोमेटिकली आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती हो जाएगी। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। अच्छा, जब भी बात आंध्र प्रदेश की आती है मैं आपको हमेशा बताता हूं, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। ये आपको याद रखना है। क्या है? भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, इसीलिए जब भी आंध्र प्रदेश की बात आती है मैं आपको ये हमेशा बताता हूं, तो आप इसे याद रखिए। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। अच्छा, कल मैंने एक हज़ार क्वेश्चन के Current Affairs की पीडीएफ फेसबुक पे भी अपलोड की थी, टेलीग्राम पे भी अपलोड की थी। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने तो उस पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया है। दो हज़ार उन्नीस के एक हज़ार Current Affairs के क्वेश्चन का मैंने पीडीएफ बनाया है, उस पीडीएफ को बहुत सारे स्टूडेंट ने तो डाउनलोड कर लिया, लेकिन अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पीडीएफ डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो उस पीडीएफ को मैंने डायरेक्टली भी टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया है। सिंपली आप एक क्लिक करोगे वो पीडीएफ आपके फोन में डाउनलोड हो जाएगी। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज करो, मैं आपको पीडीएफ पर्सनली सेंड कर दूंगा। कल मैंने दो हज़ार से ज्यादा स्टूडेंट को पीडीएफ पर्सनली सेंड किया था। करीब करीब आठ से नौ हज़ार स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया, उसमें से मैं सिर्फ दो हज़ार को सेंड कर पाया, मैं सबको सेंड नहीं कर पाया, लेकिन मैंने कोशिश की मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों को सेंड करने की। अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हो और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन कभी भी मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुशासन सूचकांक का शुभारंभ किसने किया है? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने ही अभी सुशासन सूचकांक का शुभारंभ किया। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में अभी पच्चीस दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया गया और पच्चीस दिसंबर को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती होती है और इन्हीं की जयंती को सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसी पच्चीस दिसंबर से ये सुशासन सूचकांक शुरू किया गया है। अब इसका क्या मतलब है? इसमें क्या होगा, देश भर के जितने भी राज्य हैं और जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें कैसी गवर्नेंस है, इसके बेस पर यह इंडेक्स जारी किया जाएगा। हर स्टेट की रैंक जारी की जाएगी। तो इसकी शुरुआत अभी पच्चीस दिसंबर से की गई है और इसका शुभारंभ किया है प्रेजेंट टाइम के हमारे लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। ये हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह और यही प्रेजेंट टाइम पे हमारे लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री हैं और इन्हीं ने इस सूचकांक का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी निरंजन हीरानंदानी एसोचैम के नए अध्यक्ष बने हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये एसोचैम है क्या? तो ये क्या है? उद्योग और व्यापार का सर्वोच्च संगठन है। भारत में उद्योग और व्यापार का ये सर्वोच्च संगठन है। अच्छा, एसोचैम की फुल फॉर्म क्या है? एसोचैम की फुल फॉर्म है the Associated Chambers of Commerce and Industries of India. क्या है? The Associated Chambers of Commerce and Industries of India. और इसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं निरंजन हीरानंदानी। आप इमेज में देख लीजिए, ये है निरंजन हीरानंदानी। अच्छा, एसोचैम की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी वन में और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके अब नए अध्यक्ष तो यही बन गए हैं निरंजन हीरानंदानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीए की O D I team of the decade का कप्तान किसे बनाया गया है? तो अभी सीए की O D I team of the decade का कैप्टन बनाया गया है महेंद्र सिंह धोनी को। यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। सीए यानी कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की O D I team of the decade यानी कि इस दशक की ओडीआई टीम का कप्तान बनाया गया है महेंद्र सिंह धोनी को। और इस टीम में तीन भारतीयों को शामिल किया गया है। वो तीन भारतीय कौन से हैं? एक तो यही है महेंद्र सिंह धोनी, दूसरे हैं विराट कोहली और तीसरे हैं रोहित शर्मा। तो ये सीए की O D I team of the decade में तीन भारतीयों को शामिल किया गया है, ये आपको याद रखना है। और इसके कप्तान बनाए गए हैं महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गंगा प्रसाद बिमल का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो गंगा प्रसाद बिमल ये हिंदी के एक फेमस लेखक थे, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे गंगा प्रसाद बिमल। अभी श्रीलंका में एक रोड एक्सीडेंट में इनका निधन हो गया है और इनका सबसे लेटेस्ट जो उपन्यास था वो बहुत चर्चा में रहा था, उसका नाम क्या था? मनुष्यखोर। तो इस उपन्यास का नाम आपको याद रखना है, ये इनका लास्ट उपन्यास था मनुष्यखोर, और ये हिंदी के एक फेमस राइटर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के तेज गेंदबाज वर्नोड फिलैंडर ने संन्यास की घोषणा की है? तो अभी दक्षिण अफ्रीका के ये तेज गेंदबाज थे वर्नोर फिलैंडर और अभी इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये थे वर्नोर फिलैंडर, ये साउथ अफ्रीका के एक फास्ट बॉलर थे और अभी इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। अच्छा, ये साउथ अफ्रीका के थे, तो बहुत टाइम से मैंने आपको साउथ अफ्रीका के बारे में नहीं बताया है। आप मैप में देख लीजिए, ये है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका की कैपिटल क्या है? केप टाउन, प्रिटोरिया और ब्लोएमफोंटेन, तीन कैपिटल है। केप टाउन लेजिस्लेटिव कैपिटल है, प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और ब्लोएमफोंटेन जुडिशियल कैपिटल है। तो ये तीन कैपिटल है साउथ अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका की करेंसी क्या है? साउथ अफ्रीकन रैंड। और साउथ अफ्रीका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Cyril Ramaphosa. Next question है, हाल ही में किस कंपनी के सीईओ डेनिस मुइलेनबर्ग ने इस्तीफा दिया है? तो डेनिस मुइलेनबर्ग ये बोइंग के सीईओ थे और अभी इन्होंने बोइंग कंपनी के सीईओ के पद से इस्तीफा दे दिया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे डेनिस मुइलेनबर्ग और ये अभी तक बोइंग के सीईओ थे, लेकिन अब इन्होंने इस्तीफा दिया है। अच्छा, बोइंग कंपनी का नाम आपने सुना होगा, ये दुनिया की सबसे बड़ी एरोस्पेस कंपनी है। क्या है? दुनिया की सबसे बड़ी एरोस्पेस कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? अमेरिका के शिकागो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले ने दो हज़ार उन्नीस का यूनिसेफ पुरस्कार जीता है? तो अभी कामारेड्डी जिले ने दो हज़ार उन्नीस का यूनिसेफ पुरस्कार जीता, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
अब इसका क्या मतलब है दो हज़ार उन्नीस के यूनिसेफ पुरस्कार का? तो जल स्वच्छता और स्वच्छ भारत मिशन में प्रभावी कार्यान्वयन के लिए इस कामारेड्डी जिले को यूनिसेफ पुरस्कार दिया गया है। ये जिला है कहाँ पे? तो ये तेलंगाना का एक जिला है और इसी को मिला है यूनिसेफ पुरस्कार। अब ये जो टर्म लिखा है यूनिसेफ, ये इंपॉर्टेंट है। यूनिसेफ की फुल फॉर्म क्या है? United Nation Children's Fund. UNICEF की स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? Henrietta H Fore. Next question है, हाल ही में रोहतांग की निर्माणाधीन सुरंग का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो अभी रोहतांग दर्रे में जो रोहतांग सुरंग बन रही है उसका नाम बदलकर अब अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर रख दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस सुरंग का नाम अब अटल सुरंग रख दिया गया है। रोहतांग दर्रे में ये सुरंग बन रही है और अभी तक इस सुरंग को रोहतांग टनल के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसका नाम बदल के अटल टनल कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के फुटबॉलर मार्टिन पीटर्स का निधन हुआ है? तो मार्टिन पीटर्स ये इंग्लैंड के एक फेमस फुटबॉलर थे और अभी इनका निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे मार्टिन पीटर्स और इन्होंने इंग्लैंड को उन्नीस सौ छियासठ में वर्ल्ड कप जिताया था। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट है, मार्टिन पीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अटल भूजल योजना का शुभारंभ किया है? ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं डबल मोस्ट लिख रहा हूं तो ये आपको याद रखना है। अटल भूजल योजना, इसका शुभारंभ किया है अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि इसका शुभारंभ नरेंद्र मोदी ने किया है, लेकिन ये जो योजना है अटल भूजल योजना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार फिर बोल रहा हूं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आने वाले जितने भी एग्जाम है लगभग हर एग्जाम में इस योजना से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब इस योजना के बारे में पूरा डिटेल में एक अलग से ऑडियो बनाऊंगा, उस ऑडियो को आप जरूर सुनना क्योंकि ये योजना से क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में बनने वाले हैं। अच्छा, अटल भूजल योजना, अभी मैं इसके बारे में आपको शॉर्ट में बता देता हूं। ये क्या है, जो ग्राउंड वाटर होता है उसके मैनेजमेंट के लिए अलग से एक योजना बनाई गई है और इसका शुभारंभ किया है नरेंद्र मोदी ने। इस योजना के बारे में मैं पूरा डिटेल में अलग से ऑडियो बनाऊंगा, उस ऑडियो को आप सुन सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में Audio Revision करके लिंक दिया हुआ है, मैंने कई बार आपको बोला है, उस लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर लीजिए, जिससे कि आपको जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऑडियोज होते हैं वो आसानी से मिलते रहे। तो अगर अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो आप वीडियो को पॉज करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे तो Audio Revision करके एक लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करो और उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको मेरी एक प्रोफाइल मिलेगी, वहां पे एक फॉलो का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करके मुझे अभी फॉलो कर लीजिए, जिससे कि आपको सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की ऑडियोज मिलती रहे। अटल भूजल योजना, इसके बारे में आपको पूरा पता होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने कितने अस्पतालों को मेडिकल कॉलेज में बदलने की घोषणा की है? तो अभी केंद्र सरकार ने पचहत्तर अस्पतालों को मेडिकल कॉलेज में बदलने की घोषणा कर दी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अगले पांच सालों में देश भर के पचहत्तर हॉस्पिटल्स को मेडिकल कॉलेज में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। ये घोषणा की है प्रेजेंट टाइम के हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने। ये जो पचहत्तर हॉस्पिटल हैं उसमें से छह हॉस्पिटल अकेले उड़ीसा के हैं। एक्चुअल में जो आयुष्मान भारत मिशन है उसके तहत देश भर में एक लाख पचास हजार स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र खोले जाने हैं। इसी वजह से अब ये देश के पचहत्तर अस्पतालों को मेडिकल कॉलेज में कन्वर्ट करने की घोषणा कर दी गई है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया है? तो अभी जम्मू कश्मीर की पुलिस ने रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया है। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में हाइपरसोनिक हथियारों वाला विश्व का एकमात्र देश कौन बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.